नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 41 साल की है और इस पाम को देखें तो बहुत सारी राहु रेखाओं ने इनको काटा है। इनकी माइंड लाइन पर भी जो उछाल है तो काफ़ी तकलीफ़ें इन्होंने सहन की होगी, पर आज ये अच्छी पोजीशन पर है, इतनी राहु रेखाएँ होने के बावजूद भी। ड्यू टू ये हाथ एक अच्छी शेप में है, ये कारण ये रेक्टेंगल शेप है तो व्यक्ति ज़्यादातर बोलकर कार्य करता है या बैठे-बैठे कार्य अपने जीवन में करता है। अंगूठा भी काफ़ी अच्छा है, लंबा है, नुकीला है, अपने कार्य के प्रति निष्ठा से तथ्यों के साथ अपनी बात बता सकते, जो आपको फोटोग्राफ में नहीं दिख रहा है। तो ये एक व्यवस्थित अंगूठा है, कोई प्रॉब्लम नहीं अंगूठे में। और इनकी उंगलियां भी देखें तो सूर्य की उंगली थोड़ी सी बड़ी है, तो हिम्मती स्वभाव भी व्यक्ति में होता है। और इस पाम को देखें तो पाम के मुकाबले उंगलियां छोटी है, तो व्यक्ति बहुत स्पीड में निर्णय लेता है और हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या भी ज़्यादा होती है। छोटी उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और यहाँ पर देखें तो थोड़ा सा फैलेंज मुड़ भी रहा है, तो ऐसे लोग पैसा कमाने में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। बुध पर्वत अपने आप में उभार है और बहुत सारी खड़ी लाइनें भी है। इस तरह की लाइनें इस पर्वत को और ताकतवर बनाती है। तो व्यक्ति बोली अच्छी रहती है व्यक्ति की, दिखने में भी स्मार्ट होता है, यानी सुंदर होता है, और बिजनेस के सारे गुण व्यक्ति के जीवन में होते हैं। अब यहाँ पर सूर्य पर्वत पर देखें तो पहली साइन जो दिख रही है वो ये मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन। ये साइन व्यक्ति को मल्टीपल प्रॉपर्टियाँ दिलाती है। और एक ऐसी साइन है जो ये, ये एक सूर्य रेखा को काटने वाली जब रेखा यहाँ से आती है तो ये एक माइनस पॉइंट है, ये क्रॉस बनता है। इसके तीन, तीन में से कोई एक ना एक माइनस पॉइंट होता है। या तो पिता के साथ मतभेद होते, या पिता से दूर रहना पड़ता है, या पिता का साया बहुत जल्दी चला जाता है। दूसरा एक माइनस पॉइंट होता है, जब ये क्रॉस होता है तो व्यक्ति जरा सा आगे बढ़ता है कि कोई ना कोई टांग खींचने वाला मिलता है, या ऐसी परिस्थितियां निर्माण हो जाती है कि व्यक्ति को वापस बैक आना पड़ता है। इसका उपाय मैं इनको दूंगा। ये एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट होता है किसी के हाथ में, पर पॉजिटिव साइन भी है इनके हाथ में। ये देखिए, ये अच्छा खासा बड़ा ट्रायंगल सूर्य पर्वत पर बन रहा है, और सूर्य पर्वत पर ट्रायंगल है यानी आप आम लोगों से ज़्यादा समृद्ध, ये इतना खेल करता है जीवन में, इतनी सारी राहु रेखाएँ होने के बावजूद भी समृद्धि इन्होंने पा ली होगी, कहीं ना कहीं ये समृद्ध होंगे। तो ये प्लस पॉइंट है इनके हाथ में। अब इनकी फेट लाइन को देखें तो ये पूरी चलकर इस तरह से ये पूरी घुमाव ले रही है गुरु पर्वत की ओर। जब किसी की फेट लाइन गुरु पर्वत की ओर घुमाव लेती है तो व्यक्ति या तो सरकारी लाभ मिलता है या पॉलिटिकल लाभ मिलता है, पर यहाँ पर मैनेजरियल पोस्ट इनको प्राप्त हुई इसी रेखा के कारण। ये एक कंपनी में मैनेजरियल पोस्ट पर है, तो ड्यू टू इस गुरु पर्वत की ओर जाती रेखा के कारण। और बुढ़ापे तक इनको इनकम होती रहेगी, कोई इनकम की कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं, कंटिन्यू इनकम की लाइन है, तो ये एक प्लस साइन है। और जिस तरह का शनि पर्वत है, थोड़ा सा खड्डा है, तो इस तरह का जब खड्डा होता है व्यक्ति के शनि पर्वत पर, तो हार्ड वर्क ज़्यादा करना पड़ता है। चीज़ें जो आज मिलने वाली है वो हो सकता है तीन दिन के बाद मिले, और जो दो साल के बाद मिलने वाली हो सकता है चार से पाँच साल लगे, पर मिलती ज़रूर है, पर हार्ड वर्क होता है। और एक खासियत देखे तो ये कंटिन्यू बहुत सारी फेट लाइनें बनी हुई है, तो ये व्यक्ति को बुढ़ापे में मल्टीपल इनकम के स्रोत भी इनके जीवन में क्रिएट होंगे। अब गुरु पर्वत को देखें तो गुरु पर्वत छोटा है तो व्यक्ति परिवार से दूर रहता है, और ये लगभग परिवार से दूर ही रहते होंगे। और जब यहाँ पर उभार आपको ज़्यादा दिखे तो व्यक्ति के जीवन में पारिवारिक और सांसारिक समस्याएँ रहती ही है, ये माइनस पॉइंट रहता ही है। हाँ, अगर सांसारिक समस्याओं में कहीं पर क्रॉस आ जाए और सर में जोर से एक बार लगा हो बचपन में और सर दर्द का प्रॉब्लम हो, तो सांसारिक समस्याएँ कम रहती है। बाकी ये प्रॉब्लम तो रहता है। और ये गुरु छोटा गुरु पर्वत व्यक्ति को परिवार से दूर रखता है। पर हॉरिजॉन्टल रेखा है तो मल्टीपल इनकम के स्रोत इनके जीवन में क्रिएट होंगे। और मुझे यहाँ पर एक स्क्वायर भी दिख रहा है, ये अगर स्क्वायर कंप्लीट होगा, मैंने बहुत सारे फोटोग्राफ में देखने की कोशिश की, ये मुझे कंप्लीट लगा, तो 32 साल के पहले खुद का घर या कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदता है और 36 साल में व्यक्ति अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। और बड़े स्क्वायर के कारण व्यक्ति को बड़े घर में रहने का सौभाग्य मिलता है और बोलने के कार्य में महारत हासिल होती है। ये सारे लाभ इस रेखा के कारण मिलते हैं। और जब ये रेखाएँ बहुत सारी होती है तो व्यक्ति के जीवन में मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट होते हैं। ये भी धन देने में एक भूमिका निभाती है और थोड़े से सेवाभावी व्यक्ति बनता है जब ये रेखाएँ ज़्यादा होती है तो।
अब चलते इनके अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल न ज़्यादा अच्छा है न ज़्यादा दबा हुआ है, पर मध्यम टाइप की शरीर की एनर्जी होगी, बहुत ज़्यादा भी नहीं और बहुत कम भी नहीं। और उस पर देखे तो क्लीन है ये, तो ये अच्छा अच्छी वस्तु है कि व्यक्ति का मंगल जब क्लीन होता है तो ज़्यादा सोचता नहीं, ज़्यादा चिंताएं नहीं होती व्यक्ति के जीवन में। बाहरी मंगल काफ़ी अच्छा है तो व्यक्ति एनर्जी के साथ मिलता है किसी को, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। दूसरी एक खासियत होती है, संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। और इनकी राहु रेखाओं का वार देखकर तो ऐसा लगता है इन्होंने काफ़ी सामना किया होगा संकटों का। दूसरी एक खासियत है, जब किसी से आप मिलते हो तो व्यक्ति एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। अब इनके चंद्र पर्वत को देखें, चंद्र पर्वत काफ़ी सुंदर, और मैं बहुत बार वीडियो में कहता हूँ अगर आपका चंद्र पर्वत अच्छा है तो विदेश से संबंध आता ही है। और ये विदेश में भी रह चुके, प्लस ये जिस कंपनी में काम करते हैं वो विदेशी कंपनी है, तो ये किसी न किसी डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से आपका संबंध विदेश से लाता ही है। इनकी सोच रिफाइंड होती है, चंद्र पर्वत अच्छा हुआ, नई नई चीज़ें करने में इनको आनंद आता है, प्लस जो थिंकिंग होती है वो काफ़ी पॉजिटिव होती है। और इनके पाम पर देखें तो डबल माइंड लाइन वाला हाथ है, ये एक डबल माइंड लाइन और ये बुध रेखा और ये बनने वाला मनी ट्रायंगल। इस तरह का मनी ट्रायंगल भी व्यक्ति को अच्छी खासी समृद्धि देता है, तो ये भी प्लस पॉइंट है इनके हाथ में। अब यहाँ पर एक फिश शाइन भी बन रही है, ये भी व्यक्ति को शरीर में ऊर्जा देती है। ये जो आप वीडियो देखते हो केतु की फिश शाइन, केतु की फिश शाइन, ये व्यक्ति को डायरेक्ट बेनिफिट नहीं देती, ये शरीर में ऊर्जा देती है, ऊर्जावान होता है व्यक्ति, और ऊर्जा के कारण व्यक्ति ज़्यादा एनर्जी लगाता है जीवन में और ज़्यादा एनर्जी लगाता है और ज़्यादा सक्सेस पाता है। ये उस तरह का लाभ देती है। इनका शुक्र पर्वत भी अच्छा है, काफ़ी सुंदर, और उस पर शुक्र रेखाएं भी देखो, बहुत सारी शुक्र रेखाएं, जितनी मोटी लाइन है ये सारी अच्छी लाइन है। तो व्यक्ति के जीवन में धन के मामले में भी ये सपोर्ट करती है। लग्जरियस लाइफ रहती है, गाड़ी घोड़े में घूमता आदमी, ये सारे लाभ इस तरह की रेखा के कारण मिलता है। और शुक्र अच्छा है, हाँ थोड़ा सा गुरु को और बैलेंस कर दे तो धन की प्राप्ति और ज़्यादा पैमाने पे इनके जीवन में आएगी। वो उपाय मैं इनको दे दूंगा। और सांसारिक और पारिवारिक सुख की तरफ भी इनको काफ़ी रिलैक्स होगा।
अब चलते इनकी हृदय रेखा पर। हृदय रेखा देखें तो कंप्लीट ये गुरु और शनि के बीच का रोल और ये कंप्लीट शनि पर्वत से शुरू हो रही है। ये जब इस तरह की रेखा होती है और यहाँ पर फ्लट लाइनें भी भरपूर है तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो, एक सर्टन लेवल तक दुखी होता है, उसके बाद खुशी के बल ढूंढता है। दूसरी, जब ये जीवन आपकी हृदय रेखा अगर शनि पर्वत के क्षेत्र से शुरुआत होती है तो व्यक्ति में तीन ही तरह के गुण होते हैं। एक तो आँख खोलते ही पैसा कैसे कमाना, वो इनका ध्यान जाता है। और यहाँ पर देखें तो मुझे एक सट्टे की लाइनें भी दिख रही है, इनका ध्यान शेयर सट्टे में भी जाता होगा। एक ये लाइनें भी दिख रही है और ये पैसा कैसे कमाना उस तरफ ध्यान जाता है, प्लस कामुक भावना होती है और तीसरी चीज़ कभी-कभी फिजिकल बनते हैं और थोड़ी सी डार्क है हार्ट लाइन तो झंझटें हमेशा जीवन में रहती होगी। ये खुद का जीवन उतना आनंद से नहीं जी पाते, कोई ना कोई झंझटें चलती ही रहती है। शरीर एक जगह रहता है, मन कहीं और रहता है। कहीं घूमने भी गए तो व्यक्ति का शरीर दिखेगा वहाँ पर, मन कहीं और होगा। तो इस तरह का लाभ इस डार्क रेखा के कारण व्यक्ति के जीवन में रहता है, हृदय रेखा डार्क रही तो। और बहुत सारी लाइनें नीचे चल रही है, ये अपने सगे संबंधियों को हेल्प करेंगे और वो पैसा वापस आएगा नहीं, यानी सेवाभावी स्वभाव की ओर इशारा जाता है। अब इनकी माइंड लाइन को देखो, माइंड लाइन देखने लायक है। एक तो अंदरूनी मंगल से शुरुआत हुई और यहाँ घूमी। जब भी माइंड लाइन पर आपको घुमाव दिखे, वो पीरियड व्यक्ति के जीवन में काफ़ी टेंस वाला रहता है। लगभग 21 साल तक का जो पीरियड होगा, 21 या 24 साल तक का, वो ये अप जाती हुई रेखा है। माइंड लाइन सीधी होनी चाहिए या बरोबर का होना चाहिए। तो ये यहाँ पर उठाव ज़्यादा है, तो ये यहाँ तक का पीरियड ये काफ़ी टेंस में निकला होगा और उसके बाद इनकी माइंड लाइन सीधी चलकर यहाँ चली और यहाँ से एक रेखा और निकलकर आगे चल रही है। तो माइंड लाइन काफ़ी बड़ी है, तो बुद्धि चातुर्य व्यक्ति के पास काफ़ी अच्छा होता है और बुद्धि के बल पर व्यक्ति अच्छा खासा विकास करता है अपने जीवन में। और जब भी माइंड लाइन पर कोई रेखा आकर काटती है, उस समय आपको जो कमर दर्द होता है, एक कमर की मचक, आठ दिन, दस दिन, तीन महीना, उस तरह का जो प्रॉब्लम होता है वो व्यक्ति के जीवन में आता है। और इनकी माइंड लाइन को देखें तो डबल माइंड लाइन है, ये लगभग यहाँ से ये डबल माइंड लाइन शुरू होती है और ये पीरियड होगा लगभग अंदाजित पीरियड बत्तीस के आसपास या छत्तीस के आसपास।
ये एक्स्ट्रा डेवलपमेंट इनके जीवन में हुआ होगा, क्योंकि जब भी कभी माइंड लाइन डबल होती है तो आप समझ लो वहाँ से व्यक्ति का जीवन स्पीड में दौड़ना चालू होता है और उन्नति करता है। ये लाभ व्यक्ति को मिलता है और एक साथ पांच-पांच काम कर सकता है। टीवी भी देख लेगा, मोबाइल पे जवाब भी दे देगा, फ़ोन पे बात भी हो जाएगी, टेक्स्ट भी कर लेंगे, मेल भी देख लेंगे, यानी मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति होता है जब डबल माइंड लाइन होती है तो। और ये भी सफलता हंड्रेड परसेंट व्यक्ति को दिलाती है। अब इनकी जीवन रेखा पर देखें तो एक लगभग पहली राहु रेखा चौदह या सोलह साल के आसपास थी। बाकी की भी यहाँ पर भी बहुत सारी राहु रेखा है, यानी सात आठ साल में भी है, दस बारह साल में भी है, चौदह सोलह साल में भी है। उसके बाद चौबीस साल में एक राहु रेखा है, उसके बाद पच्चीस साल में है, उसके बाद अट्ठाईस साल में है, उसके बाद बत्तीस साल में है, चौंतीस में है, छत्तीस में है। ये सब हल्की हल्की रेखा है, पर मुझे गिनाना जरूरी है। अड़तीस है, फोर्टी वन है, और उसके बाद लास्ट राहु रेखा फिफ्टी वन है, सेकंड लास्ट, और उसके बाद सिक्सटी वन है। ये इतनी राहु रेखाओं वाला पीरियड से ये पास होकर भी यहाँ तक पहुँचे। पर ये राहु रेखा है, बाकी की जो राहु रेखा है ये छोटी-छोटी है, तो ये खर्च बढ़ाती है। रुकावटें तो आती है, कोई ना कोई खर्च तो जीवन में आता ही है, उसमें कोई रोक नहीं पाएगा। पर इस तरह की स्ट्रांग राहु रेखा नहीं है। ये राहु रेखाओं ने इनको बहुत डिस्टर्ब किया होगा, चौबीस, पच्चीस और अट्ठाईस। उसके बाद जो राहु रेखा है वो हल्की हल्की है, पर फिर भी राहु रेखा है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति को टेंस तो आता ही है, कोई ना कोई खर्च या कोई ना कोई पारिवारिक खर्च, मेडिकल खर्च या कोई किसी और तरह का या कोई नुकसान या शेयर सट्टे में नुकसान, कुछ ना कुछ व्यक्ति के साथ होता है। और मैं तो कहूँगा जिनको राहु रेखा काटती हो, अगर पीरियड इनको जानकारी हो, उस पीरियड में व्यक्ति को इन्वॉल्व भी नहीं होना चाहिए शेयर सट्टे में, नहीं तो लाखों में नुकसान जाता है। और उसके बाद भी ये जीवन रेखा आगे चल रही है, पर ये 41 के बाद थोड़ा सा रिलैक्स है। पर यहाँ पर एक देखा जाए तो ये एक रेखा आकर फेट लाइन को काट रही है और ये उम्र होगी लगभग 42 43 के आसपास। इस समय कोई ना कोई अच्छा आर्थिक नुकसान इनको होगा। ये फेट लाइन पर आते इनके। यहाँ पर देखें तो कंप्लीट केतु से शुरुआत हो रही है। केतु से जब शुरुआत होती है तो व्यक्ति को जो घर मिलता है वो खाता पीता मिलता है, यानी व्यवस्थित वेल टू do family मिलती है। और यहाँ से ये शुरुआत हुई और एक बहुत बड़ी राहु रेखा ने काटा, ये लगभग उम्र होगी तीस के आसपास की। और उसके बाद ये दो दिशाओं में इनकी फेट लाइन घूम गई, एक सीधी चली और यहाँ पर भी देखे तो सेकंड भी है और ये आगे बढ़कर गुरु पर्वत की ओर जा रही है। और इसी पीरियड में भी देखे तो एक अड़तीस में राहु रेखा यहाँ पर भी काट रही है, फोर्टी वन में भी। और ये जो राहु रेखा है ये थोड़ी स्ट्रांग है, यहाँ पर इनको संभालने की ज़रूरत है। ये उम्र होगी लगभग ये चालीस फोर्टी टू से फोर्टी थ्री के आसपास। ये पीरियड में इनको बड़ा आर्थिक नुकसान जाने का संभावना है, पर शर्त ये है कि ये रेखा यहाँ से निकले तो, अगर हृदय रेखा से निकलती होगी तो व्यक्ति को आर्थिक नुकसान नहीं, कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट की ओर इशारा जाता है। पर इसके बाद इसके बाद ये फेट लाइन काफ़ी स्ट्रांग होकर अप टू बासठ तक तो काफ़ी स्ट्रांग चल रही है और उसका घुमाव पूरा गुरु पर्वत की ओर, इधर सेकंड फेट लाइन और एक फेट लाइन और एक फेट लाइन और इस तरह से कंटिन्यू फेट लाइन है। तो यहाँ से इनकी प्रगति भी भरपूर होगी। 43 के बाद इनकी प्रगति भी भरपूर होगी, एक रुकावट आएगी भरपूर अगर ये यहाँ से आती होगी तो। पर उसके बाद काफ़ी स्ट्रॉन्ग फेट लाइन है इनके, जो जीवन में यहाँ नहीं कर पाए होंगे उससे अच्छा कार्य यहाँ पर होने वाला है इनका। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।